गुड इवनिंग डियर, आप सभी का स्वागत है Manish Motivational Classes में। आप सब कैसे हैं कमेंट्स कर कर जरूर लिखें। और आप लोग का जो चल रहा था यहाँ पे पाइप टैंकी चल रहा था, पाइप टैंकी का जो क्लास चल रहा था उसमें आपको हमें उम्मीद है कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। यदि आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो को दोबारा आप देखें। चलिए आज हम क्लास शुरू करते हैं। यहाँ पे जो प्रश्न आपको दिया गया है, एक टैंकी में दो पाइप लगे हुए हैं। एक टैंकी में कितना पाइप लगा हुआ है? दो पाइप लगा हुआ है। इसको आठ घंटे में पानी से भर सकता है। पानी से कितना घंटा में भर रहा है? आठ घंटा में। तथा दूसरा इसको पांच घंटा में खाली कर सकता है। अब बताइए, एक यहाँ पे भर रहा है और एक खाली कर रहा है। एक कितना भर, आठ घंटा में भर रहा है, एक पांच घंटा में खाली कर रहा है। खाली बोलेगा तो यहाँ माइनस कर देंगे। यहां तक तो आपको पता है। यदि टैंकी का तीन बटे चार भाग पानी से भरा हो, अब टैंकी है यहां पे, इस टैंकी का तीन बटे चार भाग पानी से क्या है, भरा हुआ है, तो इसको रहने देंगे, बाद में इसको हम देखते हैं। और दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए, दोनों पाइप को बोल रहा है एक साथ खोलेंगे, ए और बी को, तो टैंकी कितने समय में खाली हो जाएगा आपको बताना है। कितने समय में खाली हो जाएगा, खाली पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप आठ और पांच का एलसीएम लीजिए, तो एलसीएम आपको कितना हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा आठ पंचे चालीस, टोटल एलसीएम आपका चालीस आ गया। एलसीएम यदि चालीस हो गया तो आठ को पांच से गुना कीजिएगा तो चालीस, पांच को यदि आठ से गुना कीजिएगा तो चालीस हो जाएगा। अब बताइए, ये तो हमारा खाली हो रहा है माइनस, तो पांच में आठ माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे तीन हो जाएगा। अब टोटल आपको वर्क चालीस दिया है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, चालीस बटे तीन हो जाएगा, चालीस बटे तीन। ये जो चालीस बटे तीन हुआ, ये घंटा दिया गया है तो यहाँ पे चालीस बटे तीन घंटा हो जाएगा। लेकिन यहां पे क्या पूछ रहा था, टैंकी कितने समय में खाली हो जाएगा, टैंकी जो कितना समय में खाली हो जाएगा, खाली आपको देखिए कितना समय में होगा, चालीस बटे तीन, तीन बटे चार भाग पहले से भरा हुआ है तो तीन बटे चार आप इसमें गुना कर दीजिएगा, तो चार से हमारा चालीस दस बार में कैंसिल हो जाएगा, तीन और तीन कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आ गया दस घंटा। इस प्रश्न का आंसर आ गया, इस प्रश्न का आंसर आपका दस घंटा आ गया। कैसे, एक बार हम फिर आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे एक टैंकी में दो पाइप लगा हुआ था, एक आठ घंटा में भर रहा है, एक पांच घंटा में खाली कर रहा है, तो माइनस कर दिए। अब क्या बोल रहा था, यदि टैंकी का तीन बटे चार भाग पानी से भरा हो, तीन बटे चार भाग भरा हुआ है, अब आपको बताना है टैंकी को कितना समय लगेगा खाली होने में।
अब यहाँ पे क्या दे रहा है, दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए तो यदि हम दोनों पाइप को एक साथ खोल देंगे तो खाली होने में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले एलसीएम लिए तो 40, आठ पंचे चालीस, पांच अठे चालीस, तो यहाँ 8 माइनस है, ये 5 में 8 माइनस करिएगा तो 3 हो जाएगा। तो टोटल वर्क आपको 40 है तो यहाँ चालीस बटे तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको पता चल गया चालीस बटे तीन घंटा हो गया, लेकिन तीन बटे चार पानी से भरा हुआ था तो तीन बटे चार को गुना कर दिए तो 10 घंटा इस प्रश्न का राइट आंसर आ गया। यानी कि टैंकी को कितना समय लगेगा खाली होने में, 10 घंटा का समय लगेगा। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। पाइप ए और सी क्रम से एक टैंकी को 60 घंटे और 48 घंटे में भर सकता है। इसी टाइप का प्रश्न आपको हम पढ़ाए थे। जबकि पाइप बी भरी हुई टैंकी को 24 घंटा में खाली कर सकती है। जब टैंकी भरी हुई हो और तीनों पाइप को एक साथ चालू कर दिया जाए तब टैंकी का एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना घंटा लगेगा। अब वहां पे प्रश्न में क्या था, टैंकी का एक बटे तीन भाग भरा हुआ है। यहां पे क्या बोल रहा था, चेंजिंग हो गया प्रश्न, एक बटे तीन भाग भरा हुआ था तो हम लोग जो आंसर आया था उसमें एक बटे तीन से गुना कर दिए थे, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना घंटा लगेगा। तो क्या करना है आपको, पहले शेष भाग निकालना पड़ेगा। शेष भाग कैसे निकालिएगा आपको पता है, शेष निकालने के लिए वन में माइनस कर देंगे वन बाई थ्री, तब इसको सोल्व कीजिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा आपका थ्री, तीन माइनस एक दो बटे तीन, शेष आपका दो बटे तीन हो गया। यही आपको गुना करना है दो बटे तीन से। अब प्रश्न को फिर से हम पढ़ते हैं और सोल्व करते हैं। पाइप ए और सी क्रम से एक टैंकी को 60 घंटा और 48 घंटा में भर सकता है। ए और सी, तो ए है और सी का भी चर्चा चल रहा है तो इसका मतलब बी भी होगा। ए को भरने में लग रहा है 60 घंटा और सी को भरने में लग रहा है आपको 48 घंटा, ठीक है। अब आगे बताइए, जबकि पाइप बी भरी हुई टैंकी को 24 घंटा में खाली कर सकता है, ये कितना घंटा में, 24 घंटा में खाली कर रहा है, माइनस कर दिए। जबकि टैंकी भरी हुई हो और तीनों पाइप को एक साथ चालू कर दिया जाए, तीनों पाइप को एक साथ चालू कर देंगे, चालू कर दिया जाए तब टैंकी का एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना घंटा का समय लगेगा बताइए। एक बटे तीन घंटा को भरने में कितना समय लगेगा बोल रहा है, तो हम शेष भाग निकाल देंगे, one minus one by three, तो दो बटे तीन भाग हमको बचा हुआ है अभी। तो हम इसी को गुना करेंगे, पहले इसको सोल्व कीजिए आप। सबसे पहले आप बताइए 60 और 24 और 48 का एलसीएम कितना होगा, आपको एलसीएम निकालना है। चलिए अब एलसीएम निकालिए। सबसे पहले इसमें बड़ा कौन है, 48 बड़ा है, तो 48 का गुणनखंड कर देंगे, बारह गुने चार होता है अड़तालीस, तीन दूना छह दूना बारह, बारह गुने चार, बारह चौक अड़तालीस, यहां तक का हमारा अड़तालीस निकल गया एलसीएम।
अब 48 के बाद 24 का लेते हैं, 24 का गुणनखंड छः चौके चौबीस होता है, तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह दूना चौबीस भी हो गया पूरा। अब 60 पुराना है, पंद्रह गुना चार होता है साठ, पंद्रह के लिए क्या चाहिए, पाँच चाहिए। देखिए पाँच गुने तीन, पाँच तिया पंद्रह हो गया, पंद्रह गुने चार साठ हो गया। अब हमारा एलसीएम क्या आ गया, अड़तालीस गुने पाँच, अड़तालीस गुने पाँच कर दिए, क्योंकि यहां से यहां तक अड़तालीस था, अड़तालीस गुने पाँच कर दिए। आठ पंचे चालीस का शून्य बाकी चार, पाँच चौके बीस, बीस चार चौबीस, यानी दो सौ चालीस। आपका एलसीएम दो सौ चालीस हो गया। तब इसको मिटा के हम लिख देते हैं एलसीएम डायरेक्ट दो सौ चालीस, एलसीएम दो सौ चालीस आ गया आपका। अब साठ को यदि चार से गुना करेंगे तो दो सौ चालीस हो जाएगा, छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस, चौबीस को कितना से गुना करेंगे दो सौ चालीस होगा। अब बताइए दो सौ चालीस को चौबीस मतलब दस से गुना कर देंगे तो दो सौ चालीस हो जाएगा। अड़तालीस को कितना से गुना कर देंगे दो सौ चालीस हो जाएगा। अब बताइए अड़तालीस को यदि पांच से गुना कर देंगे तो दो सौ चालीस हो जाएगा। कैसे, आठ पंचे चालीस का जीरो बाकी चार है, पांच चौके बीस, चार चौबीस, दो सौ चालीस आ गया। अब बताइए यहां पे ये तो हमारा माइनस है, खाली कर रहा है तो ये दोनों जुटेगा, पांच चार नौ, नौ में दस क्या होगा, माइनस होगा, क्योंकि ये खाली कर रहा है, ये दोनों जुटेगा, पांच चार नौ, नौ में दस माइनस किए तो एक आ गया, यहाँ पे एक आ गया आपका। टोटल आपका एलसीएम कितना दो सौ चालीस था, ये भी दो सौ चालीस, ये भी दो सौ चालीस, ये भी दो सौ चालीस, तो ये भी दो सौ चालीस होगा। नीचे एक है तो ऊपर कितना दो सौ चालीस हो जाएगा, दो सौ चालीस हो गया। तो दो सौ चालीस जो निकला, क्या निकला दो सौ चालीस आपका जो निकला। अब आंसर कैसे निकलेगा आप बताइए, दो सौ चालीस गुने आपको क्या बोल रहा था, एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना समय लगेगा। एक बटे तीन भाग का मतलब शेष भाग, शेष भाग आपको निकालना है दो बटे तीन, तो दो सौ चालीस को दो बटे तीन से आप गुना कर दीजिएगा। तीन से हमारा दो सौ चालीस कितना बार में कटेगा, आठ बार में कटेगा, मतलब और एक जीरो है तो अस्सी हो जाएगा। तो आपका आंसर आ गया अस्सी गुने दो एक सौ साठ, एक सौ साठ घंटा। इस प्रश्न का राइट आंसर आ गया। एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना घंटा का समय लगेगा, एक सौ साठ घंटा का समय लगेगा। एक बार फिर से प्रश्न को समझिएगा। यहां बोल रहा था ए और सी एक टैंकी को 60 घंटा में और 48 घंटा में भर रहा है, लेकिन बी जो है 24 घंटा में खाली कर रहा है। तो ठीक है, अब ए बी सी का हम निकाल दिए कैसे, 60 24 48 का एलसीएम जब लिए तो एलसीएम हमारा आ गया दो सौ चालीस, दो सौ चालीस के लिए यहाँ चार आ गया, अब दो सौ चालीस के लिए दस आ गया, दो सौ चालीस के लिए पांच आ गया। अब टोटल ए बी सी का यदि हम निकालते हैं तो सी हमारा भर रहा है, ए भी भर रहा है, तो पाँच चार नौ हो गया एफिशिएंसी, और बी खाली कर रहा है तो खाली वाला माइनस हो जाएगा, नौ में दस माइनस किए तो एक आ गया। एक को यदि दो सौ चालीस से गुना कीजिएगा तभी तो दो सौ चालीस होगा, क्योंकि टोटल वर्क दो सौ चालीस दिया गया है।
अब हमारा 240 निकल गया। अब बताइए, अब बोल रहा था एक बटे तीन भाग भरने के लिए कितना समय लगेगा। यदि एक बटे तीन भाग को भरने में कितना समय लगेगा, लेकिन भरा कितना था पहले पता करने के लिए शेष भाग निकालेंगे तो एक माइनस एक बटे तीन किए तो दो बटे तीन भाग पहले भर चुका था, तो दो बटे तीन से हम गुना कर दिए तो हमारा 160 घंटा इस प्रश्न का राइट आंसर आ गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। ये जो प्रश्न दिया गया है ये प्रश्न आपको बहुत सारा चीज को सिखाएगा। देखिए यहाँ पे जो प्रश्न कह रहा है, दो पाइप है ए तथा बी मिलकर किसी टैंकी को चार घंटा में भर देता है। ए और बी को चार घंटा में एक साथ, तो हम मान लेते हैं ए और बी एक साथ चार घंटा में भर रहा है। यदि ये पाइप अलग अलग खोले जाएं, अब ये पाइप को अलग अलग खोलने के लिए बोल रहा है ए और बी को, तो टैंकी को भरने में बी ए से छह घंटा अधिक ले रहा है। बी जो है बी जो है ए से छह घंटा अधिक, यदि ए का मान लेते हैं एक्स घंटा लग रहा है तो ये एक्स प्लस सिक्स घंटा ले लेगा बी। ये छह घंटा अधिक ले लिया तो केवल ए द्वारा इस टैंकी को भरने में कितना समय लगेगा, यानी ए का मान पूछ रहा है, एक्स का मान क्या होगा। ये हमारा ए है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये एक्स का मान आपको प्रश्न में पूछ रहा है, कैसे इसको सोल्व करेंगे देखिए। अब बताइए यहाँ पे एलसीएम आप लीजिएगा किसका, चार का लिखिएगा, एक्स का लिखिएगा और एक्स प्लस सिक्स का एलसीएम कितना होगा आपको बताना है। एलसीएम आपका यहाँ कितना हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पे एलसीएम कितना हो जाएगा फोर एक्स, आपको हम यहाँ पे लिख देते हैं एलसीएम जो आपका आ गया four into x into x plus six, यही एलसीएम आ गया। एलसीएम कहने का मतलब हमारा सब हो गया। तो अब अब बताइए यहाँ पे फोर है ही, तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा x into x plus six. जब एलसीएम हमारा तीनों है तो यहाँ पे फोर दिया है तो बच गया क्या एक्स और एक्स प्लस सिक्स। अब यहाँ पे एक्स है ही तो यहाँ पे क्या हो जाएगा four into x plus six. अब यहाँ पे देखिए एक्स प्लस सिक्स है ही, बच क्या गया फोर एक्स, यानी कि एलसीएम हमारा तीनों था, तीनों में एक दिया है दो गो बच गया, एक दिया है तो ये दोनों हो जाएगा, एक दिया है तो ये दोनों हो जाएगा। अब बताइए अब इसको हम कैसे सोल्व करेंगे। यदि हम a plus B बराबर ए बी कर सकते हैं तो a plus B का मान कितना है आप बताइए। A का मान है यहाँ पे Four into x plus six plus b का मान यहाँ फोर एक्स है, बराबर हम ए बी लिख सकते हैं। ए बी का मान कितना है, x into x plus six. अब इसको सोल्व करके हम x का मान निकालते हैं, ये हो जाएगा फोर एक्स, यहाँ से सोल्व करते हैं, ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस छः चौके चौबीस हो जाएगा, प्लस फोर एक्स बराबर ये x इंटू एक्स क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स। अब देखिए यहाँ फोर एक्स है, यहाँ फोर एक्स है, four x plus four x कितना, एट एक्स हो जाएगा। हम इसको यदि बराबर की इस पर ले गए तो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिख दें हम एक्स स्क्वायर प्लस ये four x plus four x कितना, आठ एक्स हो जाएगा। आठ एक्स बराबर के इस पर जाएगा तो माइनस आठ एक्स हो जाएगा, माइनस आठ एक्स में छः एक्स को घटाएंगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा। यहाँ पे लिख देते हैं माइनस टू एक्स और प्लस चौबीस बराबर के इस पर जाएगा तो माइनस चौबीस हो जाएगा बराबर जीरो। अब देखिए एक समीकरण हमारा बन गया x square minus two x minus चौबीस बराबर जीरो। तो अब बताइए इससे x का मान हम लोग कैसे निकालते थे। यहाँ पे आपको दोनों को जोड़ने पर यहाँ पे दो आना चाहिए और गुणनफल हमारा चौबीस होना चाहिए। तो हम यदि हम लिख दें माइनस सिक्स और प्लस चार, यदि छः को चार से गुना करेंगे छः छः को चौबीस हो जाएगा, माइनस चौबीस, माइनस छः में प्लस चार घटाएंगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं x का मान क्या हो गया, माइनस वाला ही हमारा आंसर होता है, माइनस वाला माइनस छः है तो ये x का मान छः हो गया। इसको हम लोग बहुत आसानी से सोल्व किए। अब इसको देखिए आप ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं, कैसे, x कॉमन लीजिएगा, x इंटू माइनस सिक्स है, इसको हम थोड़ा मिटाते हैं, आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पे x square minus six x plus four x minus चौबीस बराबर जीरो, यही था। तो x कॉमन लेंगे तो x square minus six x हो जाएगा, प्लस फोर कॉमन लेंगे तो x माइनस सिक्स हो जाएगा। देखिए यहाँ पे x माइनस सिक्स आ गया आपको, यहाँ पे x माइनस फोर आ गया। अब बताइए x माइनस सिक्स ये बराबर जीरो है सबका, तो x माइनस सिक्स बराबर जीरो, तो x का मान क्या पॉजिटिव में आ गया, जो माइनस रहता है वही पॉजिटिव में आता है, x का मान छः आ गया। ये x माइनस फोर बराबर जीरो, तो x बराबर भी फोर हो जाएगा। तो कहने का मतलब हमारा क्या था, x का मान सिक्स हो जाएगा। यहाँ पे गलती कहाँ की है हम लोग, देखिए यहाँ पे Plus four x plus minus minus हो जाएगा छः चौके चौबीस, तो यहाँ पे हो गया एक्स माइनस सिक्स, यहाँ पे हो जाएगा x plus four, x plus four यहाँ पे हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कैसे हो गया x plus four, x into plus four, तो x माइनस सिक्स बराबर जीरो। अब x plus फोर बराबर यदि हम जीरो लेते हैं तो x का मान माइनस फोर हो जाएगा। तो कहने का मतलब है जो माइनस में था वही हमारा प्लस में आंसर हो गया। इतना सोल्व करने का जरूरत नहीं है आपको, हम डायरेक्ट आपको क्या बोले यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स आंसर आ गया। जब भी ऐसा आपको समीकरण मिले, कभी भी ऐसा प्रश्न में समीकरण मिलेगा तो करना क्या है आपको, गुणनफल चौबीस होना चाहिए और योगफल दो होना चाहिए। यहाँ पे दो दिया है तो, तो हम यदि माइनस छः प्लस चार कर दें तो छः को चार से गुना करेंगे चौबीस और माइनस टू हो जाएगा, तो यानी कहने का मतलब माइनस वाला हमारा आंसर होता है एक्स बराबर छः आ गया। कितना आसानी से हम लोग सोल्व किए। अब देखिए प्रश्न में क्या पूछ रहा था, ए द्वारा इस टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, ए द्वारा इस टंकी को भरने में एक्स समय लगेगा, एक्स का मान छः हो गया, तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका छः हो गया। प्रश्न में कुछ था नहीं, लग रहा है इतना लंबा चौड़ा प्रश्न को सोल्व किए, कुछ सोल्व नहीं किए हम लोग। सीधा सा प्रश्न कह रहा था दोनों मिलाकर चार घंटा, दोनों मिलाकर चार घंटा, ए अकेला एक्स घंटा, बी अकेला एक्स प्लस सिक्स घंटा। कहने का मतलब इससे छह घंटा ज्यादा ले रहा है। तो हमारा एलसीएम क्या आ गया, four into x into x plus six. जब फोर है ही तो यहाँ पे x into x plus six हो जाएगा, यहाँ एक्स है ही तो four into x plus six हो जाएगा, यहाँ एक्स प्लस सिक्स है ही तो फोर एक्स हो जाएगा। अब हम क्या किए, ए प्लस बी बराबर ए बी कर दिए। जब इसको सोल्व किए तो हमारा एक्स का मान छह घंटा इस प्रश्न का आंसर आ गया।